इससे पहले कि वह उसे अपना असली चेहरा न दिखाए। वीरैया गंभीर रूप से घायल सागर को अस्पताल ले जाने की कोशिश करता है, लेकिन सागर रास्ते में ही दम तोड़ देता है, जिससे पता चलता है कि उसके मन में हमेशा उसके लिए स्नेह था, लेकिन ड्रग सिंडिकेट पर कार्रवाई के कारण वह इसे सार्वजनिक रूप से व्यक्त नहीं कर सका। वीरैया को पुलिस ने रोका और ले गई। सागर को राजकीय सम्मान से वंचित कर दिया गया और पुलिस ने उसे देशद्रोही करार दिया। दुखी होकर वीरैया अदालत में अपनी गवाही के लिए माइकल को भारत प्रत्यर्पित करने का फैसला करता है, इससे पहले कि सीतापति उसे रास्ता दिखाए। वर्तमान वीरैया ने माइकल को उसके ड्रग पार्टनर के खिलाफ खड़ा कर दिया है और उसके ऑपरेशन बेस को उड़ा दिया है। प्रतिद्वंद्वी गिरोह माइकल को मारने का प्रयास करता है, जहां वह अपने जीवन के बदले में वीरैया के साथ भारत आने और अदालत में गवाही देने के लिए सहमत हो जाता है। अतिथि की मदद से वीरैया माइकल को वापस भारत ले आती है। माइकल की गवाही के बाद अदालत ने सागर की वीरता को मान्यता दी और उसे राजकीय सम्मान दिया। साथ ही वीरैया को उसके आरोपों से बरी कर दिया। बच्चों की मौत का बदला लेने की सागर की आखिरी इच्छा को पूरा करने के लिए वीरैया ने अदालत कक्ष में माइकल का सिर काट दिया और उसे जेल की सजा सुनाई गई।